हेलो इस्टूडेंट आज हम लोग टेंथ क्लास के मीरर अठाथ दर्पन को पढ़ने के लिए जा रहे हैं दर्पन में क्या होते हैं उसके क्या विशिस्ताएं होती है जिदा उससे संबंदित थियूरियां क्या की है क्या क्या है उसके बारे में आज हम लोग जानेंगे आप लोग ध्यान से देखिए दर्पन क्या होता है जैसे कि सबसे पहला परिवासा मेरे पास यही है कि दर्पन किसे कहते हैं तो इसका परिवासा इस परकार हम लिख सकते हैं कि दर्पन किसी खोखले गोलिये गोलिये सताह का वा भाग होता है वा भाग होता है जिसका कम से कम जिसका कम से कम एक भाग एक भाग रंजित हो रंजित हो रंजित का मतलब होता है कि उसका एक भाग रंगा हुआ हो है ना रंजीत के जगा में कभी-कभी उसमें लिख दिया जाता है कि चांदी का परत चड़ा दिया जाता है उसी को हम लोग रंजीत भी कहते हैं लाल रंग से उसको रंग दिया जाता है उसको भी हम लोग रंजीत कहते हैं मतलब उसमें कलाई कर दिया जाता है, हम लोग इतरा से का सकते हैं, उसको कलाई कर दिया जाता है, दूसी एक सब्ध है उसका रंजित, तो हम लोग जामते हैं उसे रंजित हो, दर्पन किसी खोकले गोले का वावा भाग होता है, जिसका कम से कम एक भाग रंजित हो, दर्पन क कालाता है, दर्पन कालाता है, दर्पन दो परकार के होते हैं, दर्पन दो परकार के होते हैं, पहला को कहा जाता है, सम्तल दर्पन, पहला को करते हैं समतल दर्पन और दूसरा होता है गोलिय दर्पन गोलिय दर्पन समतल दर्पन और गोलिय दर्पन तो समतल दर्पन क्या होता है पहला नमबर में समतल दर्पन क्या होता है समतल दर्पन क्या होता है कि वैसा दर्पन जिसका प्रावर्तक सता सम्तल होता है उसे सम्तल दर्पन कहते है उसे सम्तल दर्पन कहते है सम्तल दर्पन कहते है तो आप लोग सम्तल दर्पन को देखे ही होगी कि घर में हम लोग एक आईना होता है जिसके सामने में हम लोग खड़ा होकर के अपने चहरा को देखते हैं वो सम्तल दर्पन होता है लेकिन जो गोलीय दर्पन होते हैं, वो मुखेता आपके घरों में नहीं पाय जाता है, लेकिन घर में होते हैं, जैसे कि वाहन में हम प्रयोग करते हैं, गोलीय दर्पन का प्रयोग करते हैं, वाहन के पीछे को देखने के लिए हम लोग गोलीय दर्पन का प्रयोग करते हैं, फिर दाड़ी बनाने के लिए हम लोग जो है एक अलग परकार के दर्पन का परियोग करते हैं वो सब गोली दर्पन होते हैं जिसे कि आप यहाँ पर समझ जाएंगे आगे जिसे कि बहुत सारा उधारन मैं दूँगा इससे आपको समझ में आ जाएगा गोली दर्पन क्या होते हैं गोली दर्पन का परिभासा मैंने उपर में लिखे दिया है कि दर्पन किसी खोकले गोली सता का एक भाग होता है जिसका कम से कम एक बात रंजीत होता है उसको हम लोग गोलिय दर्पन काते हैं तो एक बार आपको यह का तो प्रिवासा मैं फिर लिख देंगा कि गोलिय दर्पन क्या होता है कि गोलिय दर्पन गोलिय दर्पन खोकले गोलिय सता खुकले गोलिये पारदर्सी सता का सता का एक भाग होता है एक भाग होता है जिसका कम से कम जिसका कम से कम एक भाग रंजित हो गोलिये दर्पन कहलाता है गोलिये दर्पन कहलाता है गोलिये दर्पन होता है जैसे गोलिय दर्पन आपका देख सकते हैं ये एक गोला का एक भाग है जिसमें एक अंदर के भाग को मैंने रंजित किया और एक बाई ये भाग को रंजित किया और इसका एक भाग हम इसका काट लेते हैं इस परकार में एक भाग काट लेता हूँ तो मुझे किस परकार का दर्पन यहां पर प्राप्त होगा देखिए यह दर्पन मुझे प्राप्त हुआ एक ऐसा दर्पन है जिसका प्रावर्तक सता इधर रंजित किया हूँ इसलिए प्रावर्तक सता यह होगा इसका मतलब है कि ऐसा दर्पन जिसका प्रावर्तक सता उभर कotomारे हुआ है और यहां पे दीखिये इसका है जो मेने भाग-प्राप्त किया वो भाग कुछ इते परकार है है कि इसका प्रावर्तक सथा क्लेकिये कुछ धसा हुआ है तो सथा के आधार पर हम दर्पन को दो भाग में बाटते हैं है कि नहीं ये दोनों घुली दर्पन कहीं भाग है लेकिन एक सता जो है इसका क्या है उभरा हुआ है और एक सता इसका धसा होता है तो इसके अधार पर हम कह सकते हैं कि दर्पन दो परकार के होते हैं तो जिसका उभरा हुआ होता है भाग उसको हम लोग उत्तल कहते है उसको हम लोग उत्तल धर्पन कहते है और जो ऐसा धर्पन जिसका प्रावर्टक सता धसा होता है उसको हम लोग अवतल धर्पन कहते है उसको हम लोग अवतल धर्पन कहते है तो यह दो परकार के धर्पन होए तो अब एक एक करके हम दोनों का परिवासा लिखत पहले दर्पन जिसका प्रावर्दक सता उभरा हो उसे हम लोग उत्तल दर्पन कहते हैं उसे उत्तल दर्पन कहते हैं जैसे उभरा हो इस परकार यह अंदर की और इसका कलई किया जाता है अंदर की और आप इस परकार भी इसको बना सकते हैं इस तरह उल्टा भी इसको बनाईए लेकिन उबरा होना चाहिए प्रावतक सता ये भी आपका है आप इस प्रकार भी बना सकते हैं इसको देखे इसका उबरा हुआ है प्रावतक सता इसका भाग आप गोला से जिदर से आप खाट सकते हैं जैसे इस प्रकार भी बना सकते हैं जिसका देखे प्रावरतस्ता उबरा हुआ है, यह चारों जो है, आपको अलग अलग दिसा में आपको उत्तल दर्पन को बता रहा है, जिसका प्रावरतस्ता उबरा हुआ है, इसका भी प्रावरतस्ता उबरा हुआ है, इसका भी प्रावरतस्ता उबरा हुआ है, इसका भी ल आता है उसको हम लोग उत्तल धर्फन कहते हैं है नहीं दूसा नंबर में आता है आवतल धर्फन आवतल धर्फन क्या होता है इसे वैसा धर्फन जिसका प्रावर्तक सता धसा हुआ उसे आवतल धर्फन कहते है उसे आवतल धर्फन कहते है वैसा धर्फन जिसका प्रावर्तक सता धसा हुआ तथा बाहिये भाग रंजीत हुआ इसको मिसे कह सकते हैं तथा बाहिये भाग रंजीत हुआ तथा बाहिये भाग रंजीत हुआ रंजीत हो उसे आवतल दार्पन कहाते है उसे आवतल दार्पन कहाते है जैसे अब हम देखें जिसका बाहिये भाग रंजीत हो इस परकार भी हम कहाते है जैसे यहाँ पर हो गाई यह भाग रंजीद हो यह स्वार अवतल दार्पन है जैसे यहाँ तो यह दर्पन का बीभाजन है